प्यारे बच्चों, आज हम कंटिन्यू कर रहे हैं कक्षा-3 हिंदी का पाठ-11 मीरा बहन और बाघ। बच्चों, आज हम इसके प्रश्नोत्तर करेंगे। कहानी से। कहानी में बाघ को खतरनाक जानवर बताया गया है। नीचे दी गई सूची में सबसे खतरनाक चीज तुम्हारी समझ में क्या है और क्यों? यहाँ पर हमें चाकू, बिजली, टूटा हुआ कांच और आग के बारे में पूछा गया है। इन सभी चीजों में सबसे खतरनाक है आग। एक जगह लगती है तो पूरे घर में फैल सकती है। इससे सब कुछ भस्म हो सकता है। मीरा बहन की बात सुनकर गांव के लोगों को निराशा हुई होगी। उन्होंने मीरा बहन से क्या कहा होगा? सोचकर गांव के लोगों की बातें लिखो। उत्तर, गांव वाले मीरा बहन से नाराज तो हुए होंगे और उन्होंने मीरा बहन से कुछ ये बातें कही होंगी। किसी ने कहा होगा आपने ठीक नहीं किया, तो किसी ने कहा होगा कि ऐसे जानवर के लिए दया रखना मूर्खता है। किसी ने कहा होगा कि अब बाघ किसी जानवर या आदमी को ले गया तो उसकी जिम्मेदार आप होंगी। खतरनाक है या नहीं? गेवली गांव के आसपास के जंगलों में बाघ जैसे खतरनाक जानवर भी रहते थे। तुम्हारे हिसाब से नीचे लिखे जंतुओं में कौन-कौन खतरनाक हो सकते हैं? उन पर गोला लगाओ। जानवर हैं भैंस, चीता, बकरी, कुत्ता, बिल्ली, चूहा, सांप, बिच्छू, कछुआ, केंचुआ, तिलचट्टा, कबूतर और भालू। जिनके नाम पर तुमने गोला लगाया है वे कब खतरनाक हो सकते हैं? उत्तर है चीता। जब कोई उसको नुकसान पहुंचाता है या वे बहुत दिनों तक भूखे होते हैं तब वे खतरनाक हो सकते हैं। इसके अलावा सांप, बिच्छू, भालू और तिलचट्टा भी खतरनाक जानवर हैं। जब कोई चलते हुए सांप पर पैर रख दे तब ये अचानक से काट लेते हैं। बिच्छू को जब लगता है कि कोई इन्हें नुकसान पहुंचा सकता है या इसके रास्ते में कोई आ जाए तब ये खतरनाक हो सकते हैं।
आदमियों से जब भालू को खतरा लगता है तब भालू खतरनाक हो सकते हैं। इसके अलावा तिलचट्टे गंदगी में रहते हैं, अतः बहुत से रोगाणुओं के वाहक होते हैं। इनसे रोगाणु भोजन में आ सकते हैं और तब यह हमारे लिए खतरनाक हो सकते हैं। पिंजड़ा। बच्चों, चूहा पकड़ने का पिंजड़ा देखकर बताओ कि वह अपने आप कैसे बंद हो जाता है और एक बार कैद हो जाने के बाद चूहा उससे बाहर क्यों नहीं आ पाता। उत्तर, चूहा पकड़ने का पिंजड़ा तारों का बना होता है। इसमें बारीक जाली लगी होती है ताकि चूहा वापस ना निकल सके। बाहर का कुंडा निकल जाता है और दरवाजा बंद हो जाता है और चूहा अंदर ही फंस जाता है। गांव वालों ने बाघ को पिंजड़े में बंद करने की योजना बनाई थी। किसी आजाद पशु या पक्षी को पिंजड़े में बंद करके रखना सही है या गलत? क्यों? उत्तर, बच्चों, किसी आजाद पशु या पक्षी को पिंजड़े में बंद करना ठीक नहीं है, क्योंकि आजादी सभी को अच्छी लगती है। सभी चाहते हैं कि वह आजादी से चलें, घूमें और खाएं। इसमें हस्तक्षेप करने का किसी को अधिकार नहीं है। क्यों? कैसे? अपने मन में सोचकर लिखो, ऐसा कैसे किया होगा? बाघ की खबर पूरे गांव में फैल गई। कैसे? उत्तर, गांव बहुत छोटे व कम आबादी वाले होते हैं। भाईचारा भी लोगों के मध्य अच्छा होता है, इसलिए तुरंत ही बात फैल जाती है। इसलिए बाघ की खबर पूरे गांव में फैल गई। लोग मीरा बहन के पास पहुंचे। क्यों? उत्तर, लोग मीरा बहन के पास अपनी परेशानी बताने गए थे। उन्हें यकीन था कि मीरा बहन उनकी समस्या का कोई ना कोई हल निकाल लेंगी। अगला प्रश्न है, पिंजरा बिना बाघ के बंद हो गया, कैसे? उत्तर, पिंजरा बिना बाघ के ही बंद हो गया क्योंकि मीरा बहन ने उसी रात में जाकर उसे बंद कर दिया था।
बकरी कहे कहानी। सोचो, अगर यह कहानी बकरी सुनाती तो क्या-क्या बताती? उसकी कहानी मजेदार होती ना? उत्तर, बकरी बताती कि उसे कैसे बाघ का चारा बनाकर बांधा गया। रात भर वह कैसे बाघ के बारे में सोच सोचकर डर से कांप रही थी। उस काली रात में मीरा बहन कैसे उसके लिए देवता बनकर सामने आई और उन्हें देखकर कैसे उसकी जान में जान आई। बकरी अपनी कहानी में क्या-क्या बताती? उत्तर, बकरी ने कहानी सुनाई कि वह एक रात गाय के पास ही बंधी थी। अचानक बाघ आया और गाय पर झपटा। देखते ही देखते उसने गाय की गर्दन दबा डाली। यह देखकर मैं इतना डर गई कि मुझे होश ही नहीं रहा। थोड़ी देर बाद जब होश आया तो देखा बाघ गाय को खा रहा था। मैं तो डरकर एक कोने में छिप गई। सुबह सारे लोग इकट्ठा हो गए। वे ये देखकर परेशान हो उठे। सब मिलकर मीरा बहन के पास आए। मीरा बहन ने बाघ को पकड़ने के लिए ऐसा पिंजड़ा बनवाया जिसमें घुसते ही पिंजड़ा बंद हो जाता था। बाघ को पकड़ने के लिए पिंजड़े में मुझे बांध दिया गया। मैं तो बहुत ही डर गई और जोर-जोर से मिमियाने लगी। डर के मारे में कांपने लगी। मैं ठंड भरी रात में भी पसीने से भीग गई थी। इतने में आधी रात में मीरा बहन ने पिंजड़े का दरवाजा बंद कर दिया। तब मेरी जान में जान आई और मैं बच गई। वह एक देवी की तरह मेरी सहायता के लिए आई थी। चलो पकड़ें। गांव वालों ने बाघ को पकड़ने के लिए एक योजना बनाई थी। कक्कू के घर में रोज बिल्ली आकर दूध पी जाती है। कक्कू की मदद करने के लिए कोई योजना बनाओ। उत्तर, गांव वालों की तरह कक्कू को बिल्ली पकड़ने के लिए एक पिंजरा बनाना पड़ेगा। उसमें कटोरी भरकर दूध रख देंगे या एक चूहा बांध देंगे। जैसे ही बिल्ली चूहा खाने या दूध पीने आएगी, पिंजरा बंद हो जाएगा और बिल्ली पिंजरे में ही बंद हो जाएगी। पाठ से आगे।
ये सभी चित्र किसी एक व्यक्ति से जुड़े हुए हैं। पता करो कौन? बच्चों, ये सभी चीजें महात्मा गांधी से जुड़ी हुई हैं। महात्मा गांधी के तीन बंदर जो हमें तीन शिक्षाएं देते हैं, बुरा मत बोलो, बुरा मत देखो और बुरा मत सुनो। इसके अलावा चरखा, चश्मा, घड़ी, छड़ी और महात्मा गांधी की चप्पल हैं। कौन क्या है? बाघ, गाय, बकरी, हाथी और हिरण जानवर हैं। नीचे लिखी हुई चीजें क्या हैं? खाली जगह में लिखो। बच्चों, यहाँ पर अगरतला, अल्मोड़ा, रायपुर, कोच्चि और वडोदरा ये सभी नगरों के नाम हैं, मतलब ये नगर हैं। जलेबी, लड्डू, मैसूर पाक, कलाकंद और पेड़ा ये मिठाइयाँ हैं। नर्मदा, कावेरी, सतलुज, ब्रह्मपुत्र और यमुना नदियाँ हैं। बरगद, नारियल, पीपल, चीड़ और नीम ये सभी पेड़ के नाम हैं। गेहूं, बाजरा, चावल, रागी, मक्का ये सभी फसल या अनाज के नाम हैं। कुर्ता, साड़ी, फिरन, लहंगा और कमीज ये सभी वस्त्रों के नाम हैं। कोयल, कुकू, बकरी, मैं मैं। जानवरों की बोलियां तो तुमने सुनी ही होंगी। कोयल की बोली को जैसे कूकना कहते हैं और मक्खी की बोली को भिनभिनाना, वैसे ही अन्य जानवरों की बोलियों के भी नाम हैं। नीचे दिए गए खाने में एक तरफ जानवरों के नाम हैं, दूसरी तरफ बोलियों के। ढूंढ निकालो कौन सी बोली किसकी है। चलिए हम इन जानवरों और उनकी बोलियों को सही क्रम में रखते हैं। बच्चों, भैंस की बोली है रंभाना, घोड़े की बोली को कहते हैं हिनहिनाना, हाथी की बोली है चिंघाड़ना, बकरी की बोली होती है मिमियाना, शेर की बोली को कहते हैं दहाड़ना, गधे की बोली है रैंकना, गाय की बोली को कहते हैं रंभाना और कुत्ते की बोली कहलाती है भौंकना।
ठीक करो। हवाई जहाज आसमान उड़ रहा है। तुम्हें यह वाक्य कुछ अटपटा लग रहा होगा। इस वाक्य को फिर से पढ़ो। हवाई जहाज आसमान में उड़ रहा है। अब इसी तरह निम्न वाक्यों को भी ठीक करो। धूप बैठकर ढोकला खाया। सही वाक्य है, धूप में बैठकर ढोकला खाया। रोहन काम करने मना कर दिया। सही वाक्य है, रोहन ने काम करने से मना कर दिया। अगला वाक्य है, लता सब मूंगफली खिलाई। सही वाक्य है, लता ने सबको मूंगफली खिलाई। अगला वाक्य, पहाड़ी गांवों बाघ डर बना रहा है। सही वाक्य है, पहाड़ी गांवों में बाघ का डर बना रहा है। अब वे सभी शब्द फिर से लिखो जिन्हें तुमने जोड़ा है। बच्चों, हमने इन वाक्यों में जो शब्द जोड़े हैं वे हैं मैं, ने, से, ने, को और का। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे नए वीडियोस से अपडेट होने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। और हाँ, वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you.